Hello friend, welcome to my channel G K for exam in Hindi में। और आज हम NTA NET का जो paper है sociology paper सेकंड जो है समाजशास्त्र से रिलेटेड प्रश्न कर रहे हैं। और ये वीडियो NTA NET करने वाले छात्रों स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो है। और ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन paper है जो हम आपको करा रहे हैं विथ आंसर की। तो बढ़ते हैं हमारे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किसने समाजशास्त्र की परिभाषा सामूहिक प्रतिनिधित्व के क्रमबद्ध अध्ययन के रूप में दी है? तो वे कौन थे? इमाइल दुर्खिम जी थे। इमाइल दुर्खिम से बहुत से प्रश्न जो है आपको paper में देखने को मिल सकते हैं। फिर है, निम्न में से किसकी परिभाषा है कि समुदाय सामाजिक जीवन का समुदाय सामाजिक जीवन जीने का एक स्थान है जिसमें कुछ सीमा तक सुसंगति पाई जाती है? तो ये एम आर एम मैकाइवर और सी एच पेज की परिभाषा है, डेफिनेशन है, जो कि आपको याद करनी ही पड़ेगी। फिर अगला है, निम्न में से किसने अनिवार्यतः संवत्ति संघ की अवधारणा को प्रतिपादित किया था? तो ये डेरेनडॉर्फ जी थे। अगला है, पुरस्कार और दंड भूमिका प्रत्याशा से संबंधित है, तो जिसे जाना जाता है संस्कृति से। अगला हमसे उन्होंने जो है सूची पूछी है, तो हम सूची का आपको आंसर सीधा बता देते हैं। तो उन्होंने बोला है समुदाय, तो समुदाय हमारा किससे जुड़ा होता है? हम की भावना से। अगला बोला है संस्था, तो संस्था किससे जुड़ी होती है? जाति से। फिर अगला इसने पूछा है संघ, संघ किससे जुड़ा होता है? वो श्रमिक संघ से जुड़ा होता है। और अगला है संस्कृति, तो संस्कृति जो है साझा मूल्य होती है। ऐसे जो है सुमेलित, सूची सुमेलित के प्रश्न बहुत देखे जाते हैं, तो इन्हें आप ज़रूर याद कीजिएगा। अगला है, निम्न में से किसने पारंपरिक आधुनिक समाजों को समझने में क्रमशः परिस्थिति और संविदा की अवधारणा का उपयोग किया? तो ये हेनरी मैन थी। आपको प्रैक्टिस सेट बहुत करने होंगे ताकि आपको ऐसी लैंग्वेज की आदत पड़ जाए और आप जो हैं एग्ज़ाम रूम में जब भी आप अपना paper दें तो आपको कोई परेशानी ना हो, आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो इसलिए जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपको ये लैंग्वेज समझ में भी आएगी और आप जो हैं अटेम्प्ट कर पाओगे अपने paper को। फिर इन्होंने पूछा है, निम्न में से यह किसका तर्क है कि सम्मान को किसी विशिष्ट सकारात्मक अथवा नकारात्मक सामाजिक आकलन के पदों में परिस्थिति समूह की पहचान की जा सकती है? तो ये किसने कहा था? ये मैक्स वेबर जी ने कहा था। हम अगले हम फिर इससे अगला देखते हैं, सामाजिक संरचना के अपने सिद्धांत में किसने भूमिका का वर्गीकरण मूलभूतः पर्याप्त, प्रासंगिक और परिधीय के रूप में किया है? तो वो एस एफ नाडेल थे। फिर अगली सूची आ गई है इससे रिलेटेड। तो पहला उसने पूछा है जी सिमेल की पुस्तक, लेखक और ग्रंथ है, तो आपसे जी सिमेल है तो जी सिमेल के कौन है? The metropolis and mental life, ये ग्रंथ इनका है। फिर सी एच कोले जी हैं, इनका ग्रंथ कौन सा है? Social organisation. फिर उसके बाद है आर फर्थ, तो आर फर्थ किसका है ये? तो ये ह्यूमन टाइम्स का है। और फिर जी एस होमसन्स का क्या है? The humans group. अगली ओर बढ़ते हैं। ये किसन, ये किसका कथन है कि धार्मिक अनुष्ठानों का प्रकार्य समाज के सदस्यों पर समाज की नैतिक श्रेष्ठता की अभिपुष्टि करता है? तो ये इमाइल दुर्खीम का कथन है। फिर नीचे इन्होंने कथन दिए हैं, ए और आर जो कथन होते हैं, तो अभी कथन है सजातीय विवाह आज भी भारतीय समाज में प्रचलित है। फिर उसके बाद है इनका तर्क दिया है, अधिकांशतः लोग अपनी जाति में ही विवाह करना पसंद करते हैं। तो ये ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सोशियोलॉजी ऑफ इकोनॉमिक लाइफ नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो पुस्तक का नाम पूछा है तो स्मेल्सर जी हैं और पुस्तक से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न देखे जाते हैं। फिर अगला प्रश्न है समाजीकरण इसको भी कहा जाता है, तो संस्कृतिकरण यानी संस्कृति ग्रहण को भी हम समाजीकरण कहते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िए रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक करने से हमको जो है मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आगे भी वीडियो बना सकें। अगर कोई सजेशन या सुझाव है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया।